पृथ्वी इंसानों की दुनिया, इसकी सुंदरता और रहस्यों को आंकना आज भी बेहद कठिन है। यह कितनी सुंदर है यह पता तब चलता है जब हम आसमान से पृथ्वी का नजारा देखते हैं, और ये सिर्फ उन्हीं के लिए संभव हो पाता है जो अंतरिक्ष की यात्रा करते हैं। अंतरिक्ष देखने पर हमारी पृथ्वी नीले रंग की एक गोलाकार वस्तु की तरह दिखाई देती है, क्योंकि पृथ्वी के 70% हिस्से में पानी है। अंतरिक्ष यात्रियों की माने तो अंतरिक्ष से पृथ्वी को देखने का एहसास बिल्कुल ही अलग और खास होता है। उन्हें ऐसा नजारा देखने को मिलता है जिसकी कभी उम्मीद भी नहीं की जा सकती। अंतरिक्ष से ली गई पृथ्वी की तस्वीर को देखकर मन प्रसन्न हो जाता है। नीले और हरे रंग की पृथ्वी अंतरिक्ष से वाकई बेहद सुंदर दिखाई देती है। अब बात आती है, क्या हम अंतरिक्ष से पृथ्वी पर इंसानों द्वारा बनाई गई चीजों को भी देख सकते हैं या नहीं? तो आपको बता दें कि नासा के द्वारा यह बताया गया है कि इस बात में कोई सच्चाई नहीं है। अंतरिक्ष से पृथ्वी पर कुछ भी दिखाई नहीं देता है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन यानी ISS से पृथ्वी पर ऐसी कई चीजें हैं जो हमें बिल्कुल साफ दिखाई देती हैं। पृथ्वी का वातावरण जहां खत्म होता है वहीं से अंतरिक्ष की शुरुआत होती है। पृथ्वी और अंतरिक्ष के बीच की सीमा को कार्मन रेखा कहा जाता है, जिसे भौतिक विज्ञान थियोडोर वॉन कार्मन ने खोजा था। ये कार्मन रेखा पृथ्वी की सतह से 100 किलोमीटर ऊपर होती है। इस ऊंचाई से पृथ्वी की बहुत सी जगह दिखाई देती हैं। बिंघम कैनियन माइन जो साल्ट लेक सिटी से करीब 32 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में है, यह अब तक की सबसे बड़ी मानव निर्मित खुदाई है। इसे दुनिया की सबसे गहरी ओपन पिट खदान भी कहा जाता है। कार्मन रेखा से यह खदान साफ साफ दिखाई देती है। अंतरिक्ष यात्रियों ने इसे सुंदर तल से 305 से 531 किलोमीटर ऊपर स्पेस शटल पर सवार होकर परिक्रमा करते हुए देखा है। नासा के मुताबिक थ्री गॉर्जेस डैम जो चीन की यांगत्ज़ी नदी पर फैला है, यह कार्मन रेखा से बिल्कुल साफ दिखाई देता है। यह बिजली पैदा करने वाला पूरी दुनिया का सबसे बड़ा डैम है। इस डैम की ऊंचाई 607 फीट और लंबाई 2 किलोमीटर तक है। इस डैम में 22,500 मेगावाट बिजली उत्पन्न करने की क्षमता है। यह दुनिया का सबसे अधिक उत्पादक जल विद्युत डैम है। दुबई का पाम जुमेरा इंजीनियरिंग का एक ऐसा नमूना जिसे दुबई का सबसे सुंदर स्थान माना जाता है। इसे कामन रेखा से बड़ी आराम से देखा जा सकता है तथा इसे 800 mm लेंस का इस्तेमाल करके अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन से भी बिल्कुल साफ साफ देखा जा सकता है, जो कि समुद्र तल से करीब 400 किलोमीटर की औसत ऊंचाई पर परिक्रमा करता है। गीजा के पिरामिड को अंतरिक्ष से देखा जा सकता है या नहीं, इस बात को लेकर एस्ट्रोनॉट्स के बीच थोड़ा असमंजस है। ब्रिटिश एस्ट्रोनॉट टिम पीक ने बताया कि ये अंतरिक्ष से दिखाई नहीं देते, लेकिन उनका ये मानना है कि 800 mm लेंस के जरिए उन्हें देखा जा सकता है। हालांकि नासा के पूर्व एस्ट्रोनॉट और ISS commander लेराल चियागो ने यह दावा किया कि उन्होंने ऑर्बिट से गीजा के पिरामिड देखे हैं। चियागो का कहना है कि अंतरिक्ष से शहर भी दिखते हैं। उनके इस दावे की पुष्टि नासा के पूर्व एस्ट्रोनॉट क्लिंटन एंडरसन ने भी की है।
क्लिंटन एंडरसन ने 2007 में ISS पर 152 दिन बिताए थे। उनके मुताबिक हम शहरों को खिड़की से ग्रे कलर के बिंदु के रूप में देख सकते हैं। एंडरसन के द्वारा अंतरिक्ष से देखी गई उनकी सबसे पसंदीदा चीज है सहारा का रेगिस्तान। उनका कहना कि जब भी उन्होंने उड़ान भरी तो एक कैमरे में लेंस के जरिए इसे उन्होंने हर बार अलग ही पाया। इसके अलावा कुछ ऐसे हाईवेज भी हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन से दिखते हैं, जो खासतौर पर रेगिस्तान जैसे बंजर इलाकों से होकर गुजरते हैं। ISS के पूर्व कमांडर क्रिस हैडफील्ड के मुताबिक इन राजमार्गों का दिखना या न दिखना परिस्थितियों और रोशनी पर निर्भर करता है। अब मुद्दा आता है ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का। चीन के एस्ट्रोनॉट्स के द्वारा दावा किया जाता है कि चीन की दीवार the Great Wall of China को भी ISS से देखा जा सकता है, लेकिन नासा के मुताबिक ये सच नहीं है। और ISS के पूर्व कमांडर क्रिस हैडफील्ड ने एक ट्वीट में कहा था, चीन की दीवार को अंतरिक्ष से नहीं देखा जा सकता। ये दीवार बहुत पतली है, साथ ही ज्योग्राफी के प्राकृतिक रंग रूप से मेल खाती है, इसलिए इसको अलग नहीं देखा जा सकता। ISS commander Leroy Chiao, जिन्होंने अंतरिक्ष से चीन की दीवार की पहली तस्वीर ली थी, उन्होंने भी ये माना है कि जब उन्होंने वह फोटो ली थी तो वह उनको दीवार नहीं दिख रही थी। अंतरिक्ष यात्री और चंद्रमा पर जाने वाले पहले व्यक्ति नील आर्मस्ट्रांग ने भी इस बात की पुष्टि की थी कि धरती की कोई भी चीज अंतरिक्ष या चंद्रमा से दिखाई नहीं देती है। आर्मस्ट्रांग ने बताया था कि अंतरिक्ष से उन्हें नीला बैकग्राउंड के साथ महाद्वीप, झीलें और सफेद धब्बे दिखाई दे रहे थे। आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।